एंड welcome. देखिए Recently typhoon Molave को मोलावे ने हिट किया है Vietnam को और जो हमारा वीडियो है वो इसी पर बेस्ड है। आज हम बात करेंगे Hurricane, typhoon, साइक्लोन जो है वो एक ही चीज़ होती है और वो क्या होते हैं। ये टॉपिक जो है Disaster management के लिए है और UPSC के लिए GS paper 1 और 3 में आता है। देखिए, इससे पहले हमने जब यूएसए में Hurricane डेल्टा आया था तो हमने इस वीडियो पे बात की थी Hurricane क्या होते हैं और इसको चार पार्ट में बांटा था कि इसका क्या होते हैं, फॉर्मेशन क्या होता है, कैसे ये बनते हैं, क्या इसके पार्ट्स हैं और क्या इसके कैटेगरी हैं। तो क्या होते हैं और बनते कैसे हैं ये हम आपको बता देंगे इस वीडियो में। और फॉर्मेशन के बाद का जो कैटेगरी है और इसके पार्ट्स हैं वो आप अगले दो पार्ट जो है इस पिछली वीडियो में देख सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा पिछली वीडियो का। ये देखिए Vietnam का लोकेशन यहाँ पर है और ये न्यूज़ में क्यों है Typhoon Molave, क्योंकि Vietnam में हिट हुआ है ये और ऐसा कहा जा रहा है कि ये पिछले दो दशकों में बहुत ही बड़ा स्टॉर्म ये आया है। और देखिए Vietnam की लोकेशन कुछ ऐसी है कि यहाँ पर नेचुरल डिज़ास्टर आते ही रहते हैं, खासकर इनके रेनी सीज़न में जो कि चलता है जून से नवंबर में। और ये इनका जो जहाँ पे Vietnam जो लिखा हुआ है ये इसका सेंट्रल कोस्टल प्रोविंस है और यहाँ पे ही सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट होता है। अब हम बात करें typhoon की। देखिए typhoon, साइक्लोन और Hurricane एक ही चीज़ होती है, वो रीजनली डिवाइडेड है अलग अलग नेम से, वो हम आपको आगे बता दे रहे हैं। Typhoon एक रीजनल स्पेसिफिक नेम है जिसको जो कि एक स्ट्रॉन्ग ट्रॉपिकल साइक्लोन होता है। देखिए typhoon और साइक्लोन ये तो एक हो चुके हैं, आ गए। अब इसी तरह Hurricane भी होते हैं, वो भी हम आपको बता देंगे। ट्रॉपिकल साइक्लोन जो है वो रोटेट करते हैं, घूमते हैं काउंटर क्लॉकवाइज नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में। जो उनका रोटेशन है वो काउंटर क्लॉकवाइज रहता है नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में। और इसको मेज़र किससे किया जाता है? Saffir Simpson hurricane wind scale. Saffir Simpson hurricane wind scale, इसको आप याद रखिएगा, ये वीडियो में आगे बताएंगे। Hurricane देखिए, जैसे कि हमने कहा कि typhoon, Hurricane, साइक्लोन एक ही होते हैं, तो हम ये भी हमने Hurricane पिछले वीडियो में जो एक्सप्लेन करा था वहीं से स्टार्ट करते हैं। Hurricane जो है देखिए अर्थ पे सबसे बड़ा जो है स्टॉर्म में से एक है, सबसे बड़े तूफ़ानों में से एक है। और ये जो है जून और नवंबर के बीच में ही आता है ज़्यादातर। और इसको जैसे Hurricane यूएसए में और कैरेबियन में इसको कहते हैं Hurricane, और वेस्टर्न नॉर्थ पैसिफिक में इसको कहते हैं typhoon. तो अभी Typhoon Molave अपने आप Hurricane हो गया ना।
बे ऑफ बंगाल और अरेबियन सी में हमारे यहाँ पर इसको बोलते हैं साइक्लोन। ऑस्ट्रेलिया में इसी Hurricane को बोलते हैं Willy willy, जिसको नॉर्थ पैसिफिक में बोलते हैं typhoon. तो अब ये बनता कैसे है? देखिए <clears throat> ट्रॉपिकल डिस्टर्बेंस होती है। Hurricane typhoon का सबसे छोटा फॉर्म है, सबसे स्मॉलेस्ट फॉर्म है ट्रॉपिकल डिस्टर्बेंस। ट्रॉपिकल डिस्टर्बेंस क्या होता है ये आप पिक्चर से समझिए। देखिए ये ओशियन वाटर है, वार्म वाटर, उसके ऊपर कोल्ड क्लाउड्स बन रहे हैं, ठीक है, और वार्म वाटर के ऊपर है वार्म ह्यूमिड एयर और क्लाउड की है अनस्टेबल एयर। तो आप ये देखिए कि क्लाउड का टेम्परेचर तो है कोल्ड यानी कि ठंडा, और वार्म वाटर का है गर्म, तो यानी कि ये गर्म है वो ठंडा है, तो टेम्परेचर डिफरेंस है। इसी तरह से इनका प्रेशर भी डिफरेंट होता है। तो इस चीज़ को बोलते हैं ट्रॉपिकल डिस्टर्बेंस। ये सबसे छोटा फॉर्म होता है ट्रॉपिकल डिस्टर्बेंस Hurricane का। और देखिए ट्रॉपिकल डिस्टर्बेंस जीरो किलोमीटर से थर्टी थर्टी फाइव या थर्टी सेवन किलोमीटर पर आवर तक होता है। उसके बाद अगर वो रीच कर जाता है सिक्सटी टू किलोमीटर पर आवर तक, तो ट्रॉपिकल डिस्टर्बेंस कन्वर्ट हो जाता है ट्रॉपिकल डिप्रेशन में, और ट्रॉपिकल डिप्रेशन भी और स्ट्रॉन्ग हो जाता है, उसकी स्पीड और बढ़ जाती है, तो वो बन जाता है ट्रॉपिकल स्टॉर्म। पहले सबसे पहले बना ट्रॉपिकल डिस्टर्बेंस, फिर बना स्पीड बढ़ने पे ट्रॉपिकल डिप्रेशन, फिर बढ़ा ट्रॉपिकल स्टॉर्म, और ट्रॉपिकल स्टॉर्म फाइनली Hurricane बनता है, typhoon बनता है जब उसकी स्पीड रीच कर जाती है हंड्रेड एंड नाइनटीन किलोमीटर पर आवर। ये देखिए सबसे पहले ट्रॉपिकल डिस्टर्बेंस 37 किलोमीटर पर आवर तक, फिर ट्रॉपिकल डिप्रेशन 62 किलोमीटर पर आवर तक, फिर उसकी स्पीड बढ़ी 118 किलोमीटर पर आवर तक ट्रॉपिकल स्टॉर्म, और finally hurricane from 119 kilometre per hour. तो जैसे कि पीछे पहले बताया था वीडियो में कि इसको मेज़र किया जाता है सैमसन सिफर सैमसन hurricane विंड स्केल से। उसी विंड स्केल में अब इसका नाम तो चेंज नहीं होता, लेकिन इसकी स्पीड जैसे जैसे बढ़ती रहती है तो इसका लेवल बढ़ जाता है। तो वो पांच लेवल हैं उसकी कैटेगरी, पांच कैटेगरी में Hurricane को डिवाइड किया है। जब 119 से उसकी ऊपर स्पीड बढ़ती है ये, और जो Hurricane के पार्ट हैं ये आप पिछली वीडियो में देख सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सेफर, अब दो चीज़ें रह गई हैं, सेफर सिम्पसन इसको जो पांच कैटेगरी में बांटता है स्पीड अनुसार वो क्या है, और इसके जो तीन पार्ट होते हैं Hurricane के वो क्या है, वो आप इस वीडियो में देख सकते हैं। और सीधा आप स्किप कर दीजिएगा, पहले एक्सप्लेनिंग ही है डेल्टा की और जो अभी बताया Hurricane की डेफिनेशन, इसको आप क्रॉस करके सीधा कैटेगरी पे और पार्ट्स पे आ जाइएगा उस वीडियो में। अब फाइनली ये जो न, नाम दिया गया है, देखिए हर कंटिनेंट का या हर जोन का अलग-अलग नेमिंग कमीशन होता है, एक अलग सेंटर होता है। तो ये जो typhoon की नेमिंग करता है, typhoon की नेमिंग करता है R S M C. R S M C क्या है? रीजनल स्पेशलाइज्ड मेट्रोलॉजिकल सेंटर, ये है टोक्यो में। ये typhoon के नाम रखता है जो जो इनके पास पांच लिस्ट दी जाती है अलग अलग कंट्रीज़ के द्वारा, उसमें से एक। तो मोलावे जो नाम रखा गया था वो उसकी लिस्ट दी थी फिलीपींस ने, तो फिलीपींस ने नाम रखा था मोलावे। तो I hope आपको कुछ जानने को मिला होगा। ये है इस वीडियो का, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। और current affairs के लिए हमारी website W W W dot planet G K dot in को विजिट कर सकते हैं।